तो आज गाइस हम ये carrot kheer बनाने वाले हैं। आप देख सकते हैं कितना ही अच्छा लग रहा है। ये देखिए, ये गाइस बहुत ही अच्छा लगता है टेस्ट में। और आप देख सकते हैं कितना क्रीमी बना है, एकदम गाढ़ा, आप देख सकते हैं। तो इसकी रेसिपी पूरी देखिएगा, इसे बनाना बेहद आसान है। Hey guys, welcome to our channel S N food. तो गाइस आज हम आपके लिए लेके आए हैं carrot kheer ki recipe. ये खीर गाइस आपने I am sure आपने कभी ट्राई नहीं की होगी। तो गाइस ये खीर गाजर से बनाएंगे हम। और गाइस ये खीर बनाने का अभी परफेक्ट टाइम चल रहा है, सीज़न चल रहा है, अभी बहुत अच्छे कैरेट मिल रहे हैं, एकदम लाल लाल और फ्रेश। तो गाइज़ अभी आप बहुत अच्छा खीर बना पाएंगे, एकदम क्रीमी मलाईदार खीर खीर बन के रेडी होगा। तो उसके लिए गाइज़ ये मैंने आधा ग्लास चावल ले लिया था, राइस, इसको वॉश करके भिगो दिया था आधा से एक घंटे के लिए। ये आप ना भी करना चाहें, अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसे चाहें तो आप ऐसे भी बना सकते हैं। तो गाइज़ अब ये एक जार ले लिया है मैंने, इसमें हम थोड़े से चावल को पीसेंगे। तो थोड़े से चावल निकाल लेते हैं, लगभग दो मुट्ठी चावल ये इतना ले लिया है। अब गाइज इसमें मैं थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डाल रही हूँ, आठ से दस आमंड है, बादाम, और आठ से दस ही काजू है। गाइज आप चाहें तो बादाम को भिगो के छील के भी डाल सकते हैं या फिर उसको स्किप भी कर सकते हैं, सिर्फ काजू भी डाल सकते हैं। तो अब गाइज इसका हम अच्छा सा प्योरी बना लेंगे। गाइज ये देखिए राइस और आमंड कैश्यू को मैंने एक बार चला लिया था। उसके बाद गाइज मैंने इसमें थोड़ा सा मिल्क ऐड कर दिया है, दूध। आप चाहें तो वाटर भी डाल सकते हैं, तो वो स्मूथ एकदम प्योरी बन जाएगी। ये देखिए गाइज एकदम स्मूथ पिस चुका है, आप देख सकते हैं। तो ऐसा ही आपको भी पीस लेना है। और गाइज खीर के लिए मैंने यहाँ पे दो गाजर को अच्छे से मोटे में घिस दिया है, जो घिसने का आता है मोटे तरफ से घिसा है, तो ऐसा हो गया है, आप देख सकते हैं। तो ऐसे आप घिस लें। अब गाइज हम खीर बना लेते हैं। तो कढ़ाई को मैंने इंडक्शन पे रख दिया है। गाइज मैंने यहाँ पे एक चम्मच घी डाल दिया है, ये आप देख सकते हैं। आप चाहें तो घी के बिना भी बना सकते हैं। अब मैं इसमें ये गाजर डाल दूंगी। अब गाइज इसमें चीनी डाल लेंगे। तो यहाँ पे मैं एक कटोरी चीनी डाल रही हूँ, आप जैसा भी मीठा खाते हैं उस हिसाब से डालें। और मिक्स कर लेंगे। अब गाइज इसको ढक देंगे, चीनी को मेल्ट होने देंगे। गाइज ये देखिए चीनी हमारी मेल्ट हो गई है। अब इसमें मैं दूध डाल लूँगी। तो दूध गाइज दो से तीन ग्लास डाल लें, जितना आपने चावल लिया है उस, उस हिसाब से। गाइस जो चावलों को हमने पीसा है, आप चाहें तो पूरे चावल को भी पीस के बना सकते हैं, बट मैंने सिर्फ थोड़े ही चावल पीसे हैं।
पूरे पीस देंगे तो सारा गाइस वो आ, सारा तो पिस जाएगा, घुल जाएगा, इसलिए मैं थोड़े से खड़े चावल रख रही हूँ, सिर्फ थोड़े ही पीसे हैं। आप चाहें तो पूरा पीस सकते हैं। इसमें बॉईल आने देंगे दूध में। गाइस ये देखिए दूध में बॉईल आ चुका है। अब मैं इसमें इलायची पाउडर डाल लूँगी। तो यहाँ दो इलायची को कूट लिया है मैंने, आपके पास इलायची पाउडर हो तो वो डालें, मिक्स कर लेंगे। अब गाइस जो ये चावलों को पीसा था हमने वो डाल लेंगे। अब गाइस इसमें ये राइस डाल लेंगे। अब गाइस सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब गाइस इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स डाल लेंगे। तो यहाँ पे काजू और बादाम को काट के ले लिया है। अब चाहें तो इसमें पिस्ता भी डाल सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो वो डाल लेंगे, मिक्स कर लेंगे। और अब गैस का फ्लेम लो टू मीडियम कर ले। चावल को अब हमें पकाना है पंद्रह से बीस मिनट के लिए, जब तक चावल अच्छे से पक नहीं जाते। देखिए गाइस खीर हमारा रेडी हो गया है, ये आप देख सकते हैं थिक भी हो गया है काफ़ी। तो गाइस अब मैं इसे आपको सर्व करके दिखाती हूँ। ये देखिए गाइस खीर को मैंने बोल में सर्व कर दिया है। ऊपर से गाइस थोड़े से और काजू और बादाम डाले हैं, आप देख सकते हैं। गाइस इस खीर को आप चाहें तो ठंडा कर ले, चिल्ड आप इसे खाएं या गर्मा गर्म ही खाएं, जैसे आप खाना पसंद करें। गाइस ये खीर बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है और कुछ अलग भी है नॉर्मल वाली खीर से। खीर की और भी रेसिपीज़ मेरे चैनल पे हैं, मिल्क मेड वाली खीर की, नॉर्मल खीर की, दूध वाली और गुड़ की खीर की भी रेसिपी है मेरे चैनल पे, आप वो भी देख सकते हैं। बट गाइज़ ये अलग है और इसे गाइज़ विंटर्स में ही आप बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहता है, क्योंकि इसी टाइम अच्छे लाल वाले गाजर आते हैं। गर्मियों में जो मिलते हैं उससे उतना अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। तो अभी गाइज़ ये एकदम परफेक्ट टाइम है इसे बनाने का। गाइज़ आप इसमें चाहें तो कोको कोकोनट पाउडर भी डाल सकते हैं, नारियल का बुरादा जो आता है वो भी डाल सकते हैं। इसमें आप चाहें तो खोआ भी डाल सकते हैं, बट खीर में खोआ ठीक नहीं लगता है, इसलिए मैं नहीं डाल रही हूँ। इसमें आप मिल्क मेड भी डाल सकते हैं, कुछ भी अपने हिसाब से आप डाल सकते हैं। ड्राई फ्रूट आप अपने पसंद का कोई भी डाल सकते हैं और आप ऐसे भी इसे बना सकते हैं। ये बहुत ही बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। जिन जिन को गाइस खीर पसंद है आप सबको ये ट्राई करना चाहिए। ये रेसिपी ट्राई करिएगा, कैसी लगी कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, फैमिली एंड फ्रेंड में शेयर करिए। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।